नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र यंत्र तंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। छठ का पर्व भगवान सूर्य और chhathi maiya को समर्पित होता है। भगवान सूर्य इस पूरे पृथ्वी पर ऊर्जा का स्रोत है और इस कलयुग में भगवान सूर्य साक्षात देवता है जिसे आप अपनी आंखों से देखते हैं। भगवान सूर्य को प्रसन्न करने का छठ का पर्व बहुत ही अच्छा मौका होता है। इस समय आप भगवान सूर्य की पूजा करके भगवान सूर्य को बहुत आसानी से प्रसन्न कर सकते हैं और अगर भगवान सूर्य प्रसन्न हो जाते हैं तो आपकी सारे ग्रह नक्षत्र सही हो जाते हैं। अगर भगवान सूर्य आपसे प्रसन्न हो गए तो समझिए आपके जीवन में किसी चीज़ की कमी या दिक्कत नहीं होती है। तो बने रहिए हमारे साथ, हम आपको बताएंगे छठ पूजा से होती है संतान प्राप्ति, करे ये आसान उपाय। पुत्र प्राप्ति का अत्यधिक सरल उपाय जो आपको छठ पूजा से पुत्र की प्राप्ति, संतान की प्राप्ति बहुत आसानी से हो जाती है। लेकिन इसके पहले अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया इसे सब्सक्राइब कर लें तथा बेल बटन को भी दबाएं ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। छठ का पर्व आस्था का पर्व है जिसमें surya devta और chhathi maiya की उपासना की जाती है। छठ में सबसे पहले नहाए खाए, फिर खरना, इसके बाद तीसरे दिन ढलते surya ko arghya दिया जाता है। चार दिनों तक चलने वाला छठ पर्व, इस व्रत में शुद्धता पर बहुत अधिक ध्यान दिया जाता है जिससे इसे कठिन व्रतों में से एक माना जाता है। सूर्यदेव के इस व्रत की काफी मान्यता है। छठ पर्व में लगातार दो दिन का निर्जला उपवास किया जाता है। इस उपवास के कई सारे नियम हैं जिनका पालन करना अति आवश्यक माना जाता है। छठ पूजा वास्तविक रूप से प्रकृति की पूजा है। इस अवसर पर सूर्य भगवान की पूजा होती है जिन्हें एकमात्र ऐसा भगवान माना जाता है जो दिखते हैं, जिसे हम अपने आंखों से देखते हैं। surya upasana का यह पर्व षष्ठी को मनाया जाता है, लिहाजा इसे छठ कहा जाता है। यह पर्व परिवार में सुख, समृद्धि और मनोवांछित फल प्रदान करने वाला माना जाता है। ऐसी मान्यता है कि छठ देवी भगवान सूर्य की बहन है, इसलिए लोग सूर्य की तरफ अर्घ दिखाते हैं और छठ मैया को प्रसन्न करने के लिए सूर्य की आराधना करते हैं। ज्योतिष में सूर्य को सभी ग्रहों का अधिपति माना गया है। सभी ग्रहों को प्रसन्न करने के बजाय अगर केवल सूर्य की उपासना आराधना की जाए और नियमित रूप से surya ko arghya दिया जाए तो कई लाभ आपके जीवन में मिल सकते हैं। अगर सूर्य को जल देने की बात करें तो इसके पीछे रंगों का विज्ञान छिपा है। मानव शरीर में रंगों का संतुलन बिगड़ने से भी कई रोगों के शिकार होने की खतरा होता है। सुबह के समय सूर्यदेव को जल चढ़ाते समय शरीर पर पड़ने वाले प्रकाश से ये रंग संतुलित हो जाता है, जिससे शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता शक्ति बढ़ जाती है। सूरज की रोशनी से मिलने वाला विटामिन डी शरीर में विटामिन डी की कमी को भी पूरा करता है और त्वचा का रोग भी नहीं होता है। मान्यता है कि जो भी श्रद्धालु इस महाव्रत को निष्ठा भाव से विधि पूर्वक संपन्न करता है, वह संतान सुख से कभी अछूता नहीं रहता है। इस महाव्रत के फलस्वरूप व्यक्ति को न केवल संतान की प्राप्ति होती है, बल्कि उसके सारे कष्ट भी समाप्त हो जाते हैं। पुत्र प्राप्ति, संतान प्राप्ति के लिए यह पर्व बहुत ही अचूक माना जाता है। छठ पर्व की जो विधि होती है उसमें पहला होता है नहा खाए। छठ पूजा व्रत चार दिन तक किया जाता है। इसके पहले दिन नहाने खाने की विधि होती है, जिसमें व्यक्ति को घर की सफाई कर स्वयं शुद्ध होना चाहिए तथा केवल शुद्ध शाकाहारी भोजन ही करना चाहिए। खरना, इसके दूसरे दिन खरना की विधि की जाती है। खरना में व्यक्ति को पूरे दिन का उपवास रख शाम के समय गन्ने का रस या गुड़ में बने हुए चावल की खीर को प्रसाद के रूप में खाना चाहिए। इस दिन बनी गुड़ की खीर बेहद स्वादिष्ट होती है। शाम का अर्घ्य, तीसरे दिन सूर्य षष्ठी को पूरे दिन उपवास रखकर शाम के समय डूबते हुए सूर्य को अर्घ देने की पूजा की सामग्रियों को लकड़ी के डाले में रखकर घाट पर ले जाना चाहिए। शाम को सूर्य को अर्घ देने के बाद घर आकर सारा सामान वैसे ही रखना चाहिए। इस दिन रात के समय छठी माता के गीत गाने चाहिए और व्रत कथा सुननी चाहिए। ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण होता है। सुबह का अर्घ, इसके बाद घर लौटकर अगले दिन यानी चौथे दिन सुबह सुबह सूरज निकलने से पहले ही घाट पर पहुंचना चाहिए। उगते हुए सूरज की पहली किरण को अर्घ देना चाहिए। इसके बाद घाट पर छठ माता को प्रणाम कर उससे संतान रक्षा का वर मांगना चाहिए। अर्घ देने के बाद घर लौटकर सभी में प्रसाद वितरण करना चाहिए तथा स्वयं भी प्रसाद ग्रहण कर व्रत खोलना चाहिए। छठ पर्व एक ऐसा पर्व है जिसमें व्रत और पूजा दोनों को बेहद महत्व दिया जाता है। सूरज की उपासना के साथ chhathi maiya को प्रसन्न करने के लिए हर बात का ख्याल रखा जाता है। इस दौरान जो लोग व्रत करते हैं उन्हें तो व्रत संबंधी कठिन नियमों का पालन करना ही होता है, साथ ही घर परिवार के अन्य सदस्यों को भी कई बातों का ध्यान रखना पड़ता है। चूँकि chhath ka parv काफ़ी महत्व रखता है, इसमें साफ सफाई, नियम निष्ठा का काफ़ी ध्यान रखना पड़ता है। छठ पूजा पर सूर्य को कुमकुम या लाल चंदन, लाल फूल, चावल चढ़ाना चाहिए, दीपक जलाना चाहिए। तांबे के लोटे से आपको सूर्य को अर्घ देना चाहिए। सूर्य पूजा के लिए तांबे की थाली और तांबे के लोटे का उपयोग करें। लाल चंदन और लाल फूल की व्यवस्था रखें। लोटे में जल लेकर उसमें एक चुटकी लाल चंदन का पाउडर मिला ले, लाल फूल भी डाल ले, थाली में जलता हुआ दीपक और पानी से भरा लोटा रख लें। ये चीज़ें अपने पास रखें। इसके बाद ओम सूर्याय नमः या ओम आदित्याय नमः मंत्र का जाप करें, सूर्य को प्रणाम करें, तांबे के लोटे से सूर्यदेव को जल चढ़ाएं, सूर्य मंत्र का जाप करते रहें। इस प्रकार से सूर्य को जल चढ़ाना, सूर्य को अर्घ देना कहलाता है और यह काफी महत्वपूर्ण होता है। ओम सूर्याय नमः अर्घ्यम समर्पयामि कहते हुए पूरा जल आपको सूर्य को समर्पित करना चाहिए, अर्पित करना चाहिए। अर्घ समर्पित करते समय नजरें लोटे के जल की धारा की ओर रखें और जल की धारा में सूर्यदेव की दर्शन करें। दीप जलाकर सूर्यदेव की आरती करें, सात परिक्रमा करें और हाथ जोड़कर प्रणाम करें। छठ पूजा में आपको कुछ चीज़ों का ध्यान अवश्य रखना चाहिए, चूँकि ये काफ़ी महत्वपूर्ण होता है, चूँकि छठ पूजा में निष्ठा और नियम काफ़ी महत्वपूर्ण होता है। तो इसमें पहली चीज़ आपको क्या ध्यान रखना है कि छठ पर्व में नहा खाए के बाद से घर में मांस मदिरा का सेवन और ऐसी चीज़ों को घर में लाना भी बहुत ही अपशकुन माना जाता है, इसलिए ये चीज़ आप ना करें। दूसरी चीज़, घर का कोई भी सदस्य शराब या नशीले पदार्थों जैसे कि सिगरेट, बीड़ी आदि का सेवन ना करें, अन्यथा छठ की पूजा का फल आपको कभी नहीं मिलेगा। इस दौरान घर में केवल सात्विक भोजन ही बनाएं, लहसुन प्याज का प्रयोग आपको नहीं करना चाहिए। चौथी चीज़, घर में जिस जगह पूजा का प्रसाद बने उस जगह पर आप स्वयं भोजन करने ना बैठे। पांचवी चीज़, छठ पर्व के तीन दिनों तक पूर्ण ब्रह्मचर्य का पालन आपको करना चाहिए। छठी चीज़, किसी के बारे में गलत सोच ना रखें, किसी पर भी क्रोध करने से बचे, ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण होता है। सातवीं चीज़, किसी की निंदा करने से बचे, गलत विचारों पर संयम रखें। व्रत के तीन दिनों तक कोशिश करें कि रात में जमीन पर सोए, बिस्तर का इस्तेमाल ना करें। नौवीं चीज़, इन तीन दिनों में साफ सुथरे और संभव हो तो नए वस्त्र धारण करें। दसवीं चीज़, सूर्य को अर्घ देते समय लोहे, स्टील या प्लास्टिक के पात्र का इस्तेमाल आपको नहीं करना चाहिए। छठ पूजा में क्यों लगाते हैं लंबा पीला सिंदूर? शायद आपने देखा होगा कि जो महिलाएं छठ पूजा में जाती है, घाट पर जाती है, वो लंबा पीला या लाल सिंदूर लगाती है। देखिए, छठ पर्व पर भी महिलाएं सिंदूर को अपने नाक से लेकर मांग तक भरती है। एक मान्यता के अनुसार ये कहा जाता है कि जितना लंबा सिंदूर होगा, पति की उम्र उतनी लंबी होती है और उनका तरक्की भी उतना लंबा होता है। चूँकि छठ का पर्व chhathi maiya से वरदान पाने का होता है, इसलिए इस दिन महिलाएं अपने सुहाग के लिए और तरक्की और सफलता के लिए प्रार्थना करती है। इस दिन भगवान सूर्य की पूजा करने का भी विधान है। कुंडली में स्थित सूर्य की स्थिति के कारण ही लोगों को सफलता और असफलता जैसी स्थिति का सामना करना पड़ सकता है या करना पड़ता है। जिन लोगों की कुंडली में सूर्य नीच की स्थिति में हो, वे लोग यदि छठ पूजन के दिन surya yantra की स्थापना कर पूजन करें तो इससे उनकी कुंडली के दोष कम होते हैं और विशेष लाभ की भी प्राप्ति होती है।
सूर्य यंत्र की स्थापना इस प्रकार आपको करना चाहिए। छठ पूजन के दिन सबसे पहले सुबह उठ करके नित्य कर्मों से निपटकर सूर्य देव को प्रणाम करें। इसके बाद सूर्य यंत्र को गंगा जल एवं गाय के दूध से पवित्र करें। अब इस यंत्र की विधि पूर्वक पूजन करने के बाद सूर्य मंत्र का जाप करना चाहिए। मंत्र है ओम घिरनी सूर्याय नमः, ओम घिरनी सूर्याय नमः। जाप करने के बाद इस यंत्र की स्थापना अपने पूजन स्थल पर कर दें। इस प्रकार इस यंत्र का पूजन करने से शीघ्र ही सूर्य संबंधी होने वाली समस्याएं समाप्त हो जाती है। सूर्य के कुछ उपाय हैं जिसे आपको अवश्य ही करना चाहिए। छठ पूजा में जब भी आप सूर्य की कोई उपाय करते हैं तो इसका फल आपको तुरंत मिलता है। भगवान सूर्य की कृपा से आपके जीवन की सारी समस्याएं भी खत्म हो जाती है। अपने सामने पटिए पर सफेद वस्त्र बिछाएं और उसके ऊपर सूर्यदेव का चित्र या प्रतिमा स्थापित करें। इसके बाद सूर्यदेव का पंचोपचार पूजन करें और गुड़ का भोग लगाएं। पूजन में लाल फूल का उपयोग अवश्य ही करें। इसके बाद लाल चंदन की माला से नीचे लिखे मंत्र का जाप करें। मंत्र है ओम भास्कराय नमः। इस मंत्र का कम से कम आपको पांच माला जाप करना चाहिए। तीसरी चीज, छठ पूजन के दिन पूर्व दिशा की ओर मुख करके कुशा के आसन पर बैठ करके रुद्राक्ष की माला से आपको इस मंत्र का जाप करना चाहिए। मंत्र है ओम आदित्याय विद्महे दिवाकराय धीमहि तन्नो सूर्य प्रचोदयात। कम से कम पांच माला अवश्य जाप करें। इस प्रकार मंत्र जाप करने से जीवन की हर एक परेशानी दूर हो जाएगी। यदि इस मंत्र का जाप प्रत्येक रविवार को किया जाए तो और भी जल्दी आपको लाभ मिलता है। छठ पूजन के दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि करने के बाद उगते हुए सूरज को तांबे के लोटे से जल का अर्घ दें। पानी में कुमकुम तथा लाल रंग के फूल भी मिलाएं तो और भी शुभ रहेगा। अर्घ देते समय ओम घिरनी सूर्याय नमः मंत्र का जाप करते रहें। इस प्रकार सूर्य को अर्घ देने से मन की हर इच्छा पूरी हो सकती है। छठ पूजन के दिन दान करने का भी विशेष महत्व है। धर्मशास्त्रों के अनुसार इस दिन किए गए दान का पुण्य सौ गुना होकर प्राप्त होता है। अगर आप चाहते हैं कि आपका भाग आपका साथ दे तो इस दिन कंबल, गर्म वस्त्र, घी, दाल, चावल की कच्ची खिचड़ी का दान कर सकते हैं। गरीबों को भोजन करवाएं तो और भी जल्दी आपकी मनोकामनाएं पूर्ण होती है। तंत्र शास्त्र के अनुसार छठ पूजन के दिन गुड़ एवं कच्चे चावल बहते हुए जल में प्रवाहित करना शुभ रहता है। अगर सूर्यदेव को प्रसन्न करना हो तो पके हुए चावल में गुड़ और दूध मिलाकर खाना चाहिए। ये उपाय करने से भी सूर्यदेव प्रसन्न होते हैं और शुभ फल प्रदान करते हैं। ज्योतिष के अनुसार तांबा सूर्य का धातु है। छठ पूजन के दिन तांबे का सिक्का या तांबे का चौकोर टुकड़ा बहते जल में प्रवाहित करने से कुंडली में स्थित दोष, जो सूर्य का दोष होता है वो भी कम हो जाता है। इसके साथ साथ लाल कपड़े में गेहूं एवं गुड़ बांधकर दान करने से व्यक्ति की हर इच्छा भी पूरी हो जाती है। तो आज मैंने आपको बताया कि छठ पूजा में भगवान सूर्य की पूजा करके किस तरह से आप संतान की प्राप्ति कर सकते हैं और कुछ छोटा छोटा उपाय करके सूर्य की प्रसन्नता प्राप्त कर सकते हैं। और सूर्य अगर प्रसन्न हो जाते हैं तो जीवन में हर ग्रह की जो समस्याएं होती है वो दूर हो जाती है और आपका जिंदगी अच्छा चलता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी भगवान सूर्य की उपाय करके अपने जीवन को सुगम बना सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।